बढ़ते हैं बगली खबर के और जहां सिक्किम के राज्यपाल और मुख्य मंत्री ने काशी में पूजा अर्चना की है मंत्रो चार के साथ सिक्किम के इंद्रकील भवन का लोकारपन हुआ है सिक्किम के मुख्यमंदरी प्रेम सिंख तमांग ने D.D. News से खास बातचीत में काहा है कि परियातन को बढ़ावा देने के लिए वह काशी में सिक्किम भवन का निर्मार करेंगे वही सिक्किम के राज़पाल लक्षमना आचारे ने सिक्किम के साथ काशी के समंधों को मजबूत बताया है इंद्रकील भावन का पुनर निर्माड और जिसका उधगाटन राज़पाल और मुख्यमंत्री दोनों सिक्किम के मौज़ूद है पहले तो आप से ही सुरू करूँगा आप काशी के हैं किस तरह से इंद्रकील भावन संबंधों को मजबूत करेगा काशी के और सिक्किम के हमारे सेक्किम को पुनेदान नाम प्राची नाम लोग उन्हें उन्हें इंद्रकील केही नाम से जानते हैं और आज फोके इंद्रकील के नाम से यहाँ पर एक भवन कमाम ऐसे जो बहार से लुगाए उन्शब ठ्छा Mhm करते में कि लिए घण के लिए एक विवस्था के महात्म है मातानो पुर्णै की नगरी है यह सभीidée रहने और अर्गी जिनता करते रहते हैं उसी संस्कृप्ति को आगे बढ़ाते हुए हमारे सिक्किम के जो लोग है औरमें तृपकर समय भी काशी लुक नाम हिए संगम के लिगे लुक्त कर सबक्रेंदंदी비 सोन और के पॉयर्णा मुइसे मैं कोशी तमिलसंगमं मना टिक करू कर दोड़िख में आज हम कह सकते हैं कि उसी का 100 रूपी अभी है कासी और सिक्किम संगमम के रूप में इसको हम देख सकते हैं मुख्यमंत्री हैं सिक्किम के प्रेम सिंग तमांग जी पहले तो इंद्रकील भौन जो पुनर निर्माण हुआ है लोकारपन आपने किया इसके लिए आपको बढ़ाई और इसको आप कैसे देख रहे हैं काशी में सिक्किम आने वाले लोगों के लिए काशी और सिक्किम के बीज में हम लोग एक संपर्गा जुड़ा हुआ है क्योंकि जिनना भी सिक्किम के नागरगिया पर हर साल हर दिन आना जाना करता है क्योंकि हाँ पर जो बनने के बाद आस्टू बहाने के लिए हैं ही आता है तो पढ़ने के लिए भी बहुत आता है क्योंकि बहुत बिधाती आपर पढ़ रहा है विसे विसेश रुप से नकाली में में करने के लिए और पी-एजदी करने के लिए और संस्कीट में करने के लिए हम लोग पहले यदा लेकिन का है का यहां के लिए यहां पर हम लोग पूरे निर्माद किया है तो यह हम लोग totally free कर रहा हूं हम लोग इसको निशूल कर कर रहा हूं और मैं एक आशी ना दामी जा रहा हूं तो मैं कि यहां का जो संसकार हो संसकार को ताकि हमारा सिकीम में है हमारा अच्छा संसकार ऐसा है तेकि हम जोड़ मिलके एक सहष्टा भारत बनाने में हम कदम